हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं हैदराबादी khajoor या मीठे लॉज इसकी रेसिपी। इसे मीठे लॉज भी बोला जाता है, हैदराबादी khajoor भी बोला जाता है और इसे शक्कर पारे भी बोलते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा खस्ता बने हैं। इसको मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितने ज़्यादा खस्ता हैं। बिल्कुल आपको परफेक्ट मेज़रमेंट इसका बताऊंगी, जिससे आपके ये जो khajoor हैं बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी होंगे और ये रेसिपी बिल्कुल फेल नहीं होगी कभी भी। यहाँ पे हमने दो कप मैदा लिया है। मैदा आपने छान कर लेना है। तो यहाँ पे छन्नी के अंदर हमने दो कप मैदा डाल लिया है और यहाँ पे आधा कप हमने सूजी डालनी है। सूजी हम इसमें सिर्फ आधा कप डालेंगे क्रंच के लिए। और यहाँ पे एक कप हमने पिसी हुई चीनी ली है। यहाँ पे आप बूरे का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने पिसी हुई चीनी ली है। इस इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह छान लेते हैं। छानने का मकसद यही होता है कि इसमें अगर कोई लम्स हो तो निकल जाए। तो यहाँ पे दो से तीन चुटकी पर हमने बेकिंग सोडा यानी कि खाने वाला सोडा लेना है और इसे डाल देना है इसके अंदर। यहाँ पे हम इलायची का पाउडर डाल देते हैं खुशबू के लिए, आप एक से आधा चम्मच डाल दीजिए। और यहाँ पे अब हम तिल डाल देंगे। ससमे सीड डाल देते हैं हम, आधे कप से थोड़ा कम डाल दीजिए चलेगा। और वन फोर्थ कप हम यहाँ पे इसके अंदर कोकोनट पाउडर डालेंगे। कोकोनट पाउडर इसके अंदर डालने का मकसद ये होता है कि बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, आप इसे ज़रूर डालिए। और यहाँ पे आप सौंफ का पाउडर डाल देते हैं। दो चम्मच मैंने इसके अंदर सौंफ का पाउडर डाला है। साबुत सौंफ भी कई लोग यूज़ करते हैं। और वन फोर्थ कप इसके अंदर मैंने डाला है देसी घी। देसी घी डालने से इसमें क्रंच आएगा। आप यहाँ पे थोड़ा सा चुटकी भर नमक डाल दीजिए। अब आप सोच रहे होंगे कि बन तो मीठा रहा है तो नमक क्यों डाला है। शक्कर पारे में नमक थोड़ा सा डाल दिया जाए तो मीठा बैलेंस रहता है और टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आता है। एक बार ट्राई करके देखिएगा। अब हमने दूध लिया है हल्का कोसा यानी कि गुनगुना दूध लिया है, उससे हम इसको गूंद लेंगे आटे को। सूजी को हमने अच्छी तरह फुलाना है तो आपको थोड़ा सा गर्म दूध लेना पड़ेगा। अब हम बिल्कुल थोड़ा थोड़ा दूध डालते हुए इसको गूंथ लेंगे। दूध इसमें बहुत ज़्यादा नहीं लगने वाला है। एक चौथाई कप मैंने इसके अंदर दूध डाला है और ये आटा हमारा बन गया है। लेकिन अब हम इसे रेस्ट के लिए रख देंगे। आप इसे तकरीबन दस से पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे रख दीजिए, सूजी फूल जाएगी। तो देखिए पंद्रह मिनट के बाद सूजी हमारी फूल गई है। मैंने डो को थोड़ा सेट कर लिया है। अब मैं आपको ये जो khajoor है वो बनाने का तरीका बताती हूँ। इस तरह एक छोटा सा पोर्शन लेते हैं और इसे इस तरह शेप में कर लेंगे और यहाँ पे एक फोक लेंगे और इसके ऊपर से दबा देंगे इसको। तो लीजिए ये भी एक शेप होती है khajoor की। और सेम वैसे ही एक पीस लिया है मैंने, उसको हम इस तरह कद्दूकस के ऊपर रखेंगे और इस तरह निकालेंगे तो इसके ऊपर एक डिज़ाइन बन जाता है, तो वो देखने में सुंदर लगता है। एक दाने से उसके ऊपर बन जाते हैं। इस तरह कई तरह से khajoor हमारे बन जाते हैं। तो मैं आपको तीन से चार तरीके बताऊंगी। यहाँ पे एक राउंड लेते हैं। ये सारे तरीके मैं अलग-अलग बता रही हूँ, जो भी आपको पसंद हो आप उसके हिसाब से बना सकते हैं।
तो यहाँ पे एक छन्नी ली है, छन्नी के ऊपर इसको दबा देंगे और आप देखेंगे ये सबसे बेस्ट वाला डिज़ाइन बनता है। बहुत ही सुंदर ये डिज़ाइन बन गया है, मैंने काफ़ी सारे बनाए हैं इस तरह के। और अब क्या करते हैं, एक जो फेमस डिज़ाइन है ये वाला जो है, ये सब घरों में नॉर्मल बनता ही है। एक बड़ा मोटा पेड़ा लेंगे, उसको हम इस तरह बेल लेंगे चकले के ऊपर। इसको आपने बहुत पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा मोटा बेलना है। बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलिएगा, नहीं तो अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे। थोड़ा सा मोटा बेल कर इसको हम कट करेंगे। ये फूल जाते हैं ऑयल में जाते हैं, इसलिए हमने इसको थोड़ा सा मोटा रखा है, बहुत ज़्यादा नहीं। अब हम इसकी कर लेते हैं कटिंग। साइडें इसकी इस तरह हम निकाल देंगे और इसके बिल्कुल फाइनल पीस निकालेंगे। जो साइडें हैं उनको हम दोबारा से बेल लेंगे और फिर दोबारा से कटिंग कर लेंगे। इस तरह ये बहुत ही परफेक्ट हमारे ये शक्करपारे बन जाते हैं। अब हम दूसरी साइड से भी इनको एजिस को निकाल देंगे। अब आप इनको स्क्वायर कट कीजिए, डायमंड कट कीजिए, जैसे आपको पसंद हो आप इन्हें काट लीजिए। तो जो बचा हुआ डो है वो हम दोबारा से बेल लेंगे, तो वैसे ही ये बन जाएंगे। लीजिए, ये हमारे जो शक्करपारे हैं, ये जो हमारे khajoor हैं, ये सबसे बेस्ट वाले हैं और आप इनका टेस्ट देखिएगा, आपको भूलेगा नहीं कभी भी। तो लीजिए, मैंने सारे पीस इस तरह कट कर लिए हैं। अब ऑयल या फिर देसी घी जो भी आपको पसंद हो उसको आप गर्म होने के लिए रख दीजिए। मैंने इसको गर्म कर लिया है। अब हम यहाँ पे मीडियम से हाई, मीडियम रखना है पहले फ्लेम को आपने, उस पर ही इसको फ्राई करना है। हाई बिल्कुल नहीं करेंगे पहले, जब ये थोड़े से क्रिस्प होने लगेंगे उसके बाद आप हाई कर सकते हैं। तो देखिए अब इनका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब आप इसे इसी तरह टर्न करते जाएंगे और पकाते जाएंगे। आप देख सकते हैं इनका जो तिल है वो बिल्कुल क्लियर दिख रहे हैं। लीजिए, ये वाला लॉट हमारा फ्राई हो गया है। आप कलर अपने हिसाब से रख लीजिए, ये मुझे परफेक्ट लग रहे हैं। मैं इन्हें निकाल लेती हूँ ऑयल में से और दोबारा जितने भी लॉट हैं हमारे सेम हम ऐसे ही फ्राई कर लेते हैं। तो लीजिए, ये हमारे शक्करपारे हैदराबादी khajoor बनकर रेडी हो गई हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है आप हमें बताइएगा ज़रूर। ये रेसिपी अगर आप ट्राई करते हैं घर में, ये बिल्कुल फेल नहीं होगी, आपके बहुत ही ज़बरदस्त khajoor बनकर तैयार होंगे। मुझे ये टेस्ट में बहुत ज़्यादा पसंद है, मैं हर साल इन्हें बनाती हूँ और आप इसे एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आगे हम किसी नई रेसिपी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। आप इनका क्रिस्प चेक कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी।